नेक्स्ट हम पहले क्रोम खोलते हैं और इसमें सर्च करते हैं CDRI-SAIF लखनऊ। नाउ ऐसा हमारा पेज आता है फ्रंट पेज। और नाउ ये हम SAIF लखनऊ खोलेंगे, ऐसा हमारा फ्रंट पेज आएगा, sophisticated analytical instrument facility C S I R C D I R C S I R C D R I. Now हम अब साइन इन या साइन अप, अगर हमारे पास आईडी होगी तो हम साइन इन करेंगे और आईडी नहीं है तो साइन अप करेंगे, मतलब हम अपनी आईडी को बनाएंगे। देन अगर हमारे पास आईडी है तो हम ईमेल पासवर्ड डालेंगे। नाउ अब हम यहाँ पर साइन अप करेंगे कि हमें आईडी बनानी है। तो आईडी बनाने के लिए हमें यहाँ पर नेम मेंशन करना है, ईमेल अपना मेंशन करना है, मोबाइल नंबर मेंशन करना है और पासवर्ड डालना है और कंफर्म पासवर्ड, मतलब ये पासवर्ड हम बना के डालेंगे, हम अपने हमें जो डालना हमें याद रहे वो पासवर्ड हम यहाँ मेंशन करेंगे और I agree to all terms, फिर साइन अप करेंगे। फिर हमारे हमको जो हमारी ईमेल आईडी होगी वो पासवर्ड हो, ईमेल होगा हमारा, यानी आईडी होगी, और नेक्स्ट जो हमारा पासवर्ड हम जो डाले होंगे वो पासवर्ड होगा। नेक्स्ट हम, मेरे पास ईमेल है, हम अपनी ईमेल डालते हैं और फिर पासवर्ड डालते हैं। नाउ हम इसे लॉगिन करते हैं। ये हमारी आईडी है। ये हमारा ऐसा फेस आएगा जब हम इसे लॉगिन करेंगे। नाउ इसमें एक्शन में हमारे कई सारे ये दिए हुए हैं, dashboard, submit sample, save lot. तो हम सबमिट सैंपल करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम सबमिट करने से पहले हम ये गाइडलाइंस जान लेते हैं कि आ, जो हमारा सैंपल हो वो एक्सप्लोजिव और अनस्टेबल कंपाउंड्स ना हो, और आ, हमें सेपरेट करके सैंपल को भेजना है जो हमारा डिफरेंट एनालिसिस के लिए हम पर्पज़ से भेजेंगे, और वो उस पर हमें मेंशन करना है, SAIF नंबर या लॉट नंबर हमें मेंशन करना है। नाउ हम सबमिट के लिए ऑप्शन दबाते हैं। नाउ ये हमारा ऐसा फेस आएगा जब हम सबमिट सैंपल के लिए नेक्स्ट स्टेप जो हमारा होगा, तो इसमें हमारी फैसिलिटी दी हो गई होगी और नंबर ऑफ सैंपल्स और ये गाइडलाइन है। तो गाइडलाइन में हमारा गाइडलाइन दिया होगा कितने आ, हमें सैंपल जो भेजना है वो कैसा होना चाहिए और कितने ग्राम होना चाहिए, कितनी एमजी होनी चाहिए या फिर ग्राम या एमजी, हाँ अभी हमें मेंशन करना है यहाँ पर। इसमें सारे ये गाइडलाइंस दिए हुए हैं। नाउ हम सेलेक्ट करते हैं जो हमें आ, कराना है, जो हमारा सैंपल है उसका हमें एनएमआर कराना है और आईआर, और हम इलेक्ट्रो स्प्रे से हम मास स्पेक्ट्रोस्कोपी कराएंगे। नेक्स्ट हमें चूज़ करना है कि ये कितने सैंपल होंगे।
ये हमने चूज़ कर लिया। नेक्स्ट का हम ऑप्शन दबाएंगे। ये ऐसा फेस आता है हमारा और ये फैसिलिटी दी गई है, sample code, instrument, analysis, solubility और क्वांटिटी इन एमजी और मास रेंज ये दी गई है। तो हम एनएमआर का कराएंगे। तो एनएमआर मास स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए पहले तो हम सैंपल कोड बताएंगे, हमने सैंपल कोड क्या रखा है। तो नाउ हम सैंपल कोड हमने रख लिया। हम इंस्ट्रूमेंट के बारे में जानेंगे, कौन से इंस्ट्रूमेंट कराएंगे। हम इस इंस्ट्रूमेंट से एनएमआर कराएंगे। नेक्स्ट आईआर इससे हम कराएंगे और एक ही ऑप्शन है, इससे हम करेंगे। Now analysis की बात करें, जब हम इंस्ट्रूमेंट चूज़ कर लेंगे तो एनालिसिस का ऑप्शन आएगा, प्रोटॉन से कराएंगे और ये हमने चूज़ कर लिया। नेक्स्ट हम सॉल्युबिलिटी की बात करेंगे तो सॉल्युबिलिटी में हम इसमें एथेनॉल ले लेंगे। आप सॉल्युबिलिटी उस हिसाब से जिस हिसाब से लेंगे, इसमें चार्जेस भी, एक्स्ट्रा चार्जेस भी होते हैं, जो हमारा वो सॉल्वेंट होता है। हमने इसमें क्लोरोफॉर्म ले लिया और इसमें हमने क्लोरोफॉर्म ले लिया। अब हम क्वांटिटी, हमें उसमें हमने देखा था गाइडलाइन के बारे में इससे पहले वाले पेज में, तो उसमें मेंशन की हुई थी, तो हम थ्री थ्री एम जी सब में ले लेते हैं। उसमें मेंशन किया हुआ है कि आपको कितने एम जी भेजना है। मास रेंज सेलेक्ट कर लेते हैं हम लोग। नाउ अब हम नेक्स्ट करेंगे ऑप्शन। ऐसा फेज आएगा हमारे सामने। ये हमने सैंपल कोड डाला था, ये हमारी फैसिलिटी इंस्ट्रूमेंट है, एनालिसिस, सॉल्युबिलिटी जो हमने सेलेक्ट किया था थ्री थ्री एम जी हम भेज रहे हैं, मास रेंज हमारा ये होना चाहिए, चार्जेस, ये हमारे चार्जेस लग रहे हैं, और सॉल्वेंट चार्जेस हमने एनएमआर के लिए जो सॉल्वेंट सेलेक्ट किया था इथेनॉल के लिए, एक्स्ट्रा चार्ज है टू हंड्रेड, और ये हमारा जीएसटी इतना जुड़ रहा है। नेक्स्ट जो टोटल रुपीज़ हमारा है ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी एट।
सो नेक्स्ट जो हमारा आ, इसके फर्स्ट टाइम यूज़र और फीडबैक ऑफ सर्विस, ये सारी चीज़ें हम मेंशन करेंगे। Do you knowledge the service of SAIF, have you submitted list publication, ये सारी चीज़ें हम मेंशन कर देंगे। नाउ हम यहाँ आगे सबमिट करेंगे। ये हमारा नेट दिखा रहा है, हमें 1298, आ, पेमेंट करना है। सो, हम ऐड मनी कर देंगे। नाउ अब हम यहाँ से जाके अपने वॉलेट को रिचार्ज करेंगे और यहाँ से इसको पेमेंट हमारा सक्सेसफुल हो जाएगा। हमने कर रखा था पहले paid sample thirty six hundred fifty fifty eight rupees. ये हमारा ट्रांजैक्शन आईडी, हमने ये सक्सेस हो चुका है, ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, हमने 25 नवंबर को किया था। सो, इस तरह हम अपने सैंपल को CDRI में SAIF में सबमिट कर सकते हैं। Thank you.